हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं लेके आई हूँ मूंग दाल का लड्डू, जो कि इसे बनाना बहुत आसान है और किचन में जो हमारे सामान है ना, सामग्री, उन्हीं चीज़ों से हम इसे बना के रेडी करेंगे बहुत झटपट और बहुत जल्दी। ना तो हम इसके लिए भूरा का इस्तेमाल करेंगे, ना चाशनी का, ना कोई ज़्यादा झंझट वगैरह इसमें बनाने का है। तो यहाँ पे देखिए, मैं दाल ये ली हूँ, मैं हाफ़ के जी दाल है, जिसे कि मैं रात को ही भिगा के रखी थी। तो ये अच्छी तरह से देख सकते हैं फूल गया। अब हम क्या करेंगे, इसको छान लेंगे, छन्नी में छान लेंगे ताकि इसका पानी जो है वो अच्छी तरह से पूरा निकल जाए और इसे हम साइड में रख देंगे। यहाँ पे मैं ली हूँ ये है मतलब जैसे कि आधा के जी में दाल ली थी ना, उससे थोड़ा सा ये चीनी और चार इसमें हरी इलायची में डाली जार में। अब इसका हम पाउडर बना लेंगे। तो बोले ना कि इसके लिए ना तो हम भूरा का इस्तेमाल करेंगे ना चाशनी का, सिर्फ चीनी का पाउडर बना के हम इस लड्डू को बना लेंगे। और यहाँ पे कढ़ाई में मैं एक चम्मच तेल को डाली और ड्राई फ्रूट डाली हूँ कुछ थोड़ा बहुत, जैसे कि बादाम और मूंगफली है। तो लगभग ये तीन तीन चार चार चम्मच का इतना होगा। तो ये भून गया है। अब हम क्या करेंगे, उसी जार में डाल के इसका भी पाउडर बना लेंगे। तो पाउडर हम इसका दरदरा सा बनाएंगे, जैसे कि ये हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे। आप चाहें तो काट के भी डाल सकते हैं, बहुत बारीक बारीक इसे चॉप कर लें और डाल दें। अब दोनों को मिक्स करके हम साइड में रख दिए हैं। सेम जार में दाल को हम पीस के रेडी करेंगे। लेकिन हाँ, पीसने के लिए आप इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं करिएगा, सिर्फ ऐसे ही पीसिएगा। ये अच्छी तरह से फूला हुआ रहता है ना, पीस के रेडी हो जाता है। अब फिर से वही कढ़ाई को मैं गैस पे रखी हूँ और यहाँ पे मैं तीन चम्मच तेल डाल रही हूँ। आप तेल के जगह पे यहाँ पे आप घी वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हो गया था, पीस के सभी को हम डाल दिए हैं। डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसे भून लेंगे, अच्छी तरह से भूनेंगे। भूनने के बाद ना इसमें बहुत अच्छा खुशबू आने लगेगा पूरा किचन में। और इसे हम मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे। तो यहाँ पे देखिए मेरे कढ़ाई में चिपक गया था। अगर आपका नॉन स्टिक कढ़ाई है ना तो बहुत अच्छे तरह से भून जाएगा। और मैं इसके लिए मैं स्पैचुला भी चेंज कर ली क्योंकि वो उससे नहीं हो रहा था। और यहाँ पे मैं एक कटोरी ली थी रिफाइन ऑयल, तो थोड़ा सा बचा हुआ, लगभग एक चम्मच के इतना बचा हुआ है, बाकी पूरा लग गया इसको भूनने में। अगर नॉन स्टिक कढ़ाई है तो थोड़ा सा कम ही लगेगा, और नहीं तो फिर अगर लोहे का है या फिर रेगुलर सब्जी वगैरह बनाते हैं ना, उस कढ़ाई पे भी बना सकते हैं, वो ज़्यादा चिपकेगा नहीं। और हाँ, इसको भूनने के लिए ना थोड़ा आपको समय देना पड़ेगा, पंद्रह बीस मिनट समय लग जाएगा भूनने में। तो यहाँ पे देखिए भून के रेडी हो गया और इसे ठंडा कर लिए हैं। ठंडा करने के बाद ही आपको डालना है ये चीनी का पाउडर में इसे। अब डाल दिए हैं हम और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अब मिक्स करने के बाद तुरंत इसका लड्डू बना लेंगे हम।
मैं तो दाल को ना ओवरनाइट भिंगा के रखी थी। अगर आप नहीं भिगोए हैं ना तो गर्म पानी कर लें, गुनगुना गर्म, और फिर उसमें आप दाल को डाल दें भीगने के लिए। और ज़्यादा से ज़्यादा एक डेढ़ घंटे तक आप रखें, ये भींग के रेडी हो जाएगा। बहुत जल्दी ये भींग जाता है। ऐसे अगर समय है तो आप पहले भी डाल सकते हैं। तो मैं रात को ही डाल दी थी क्योंकि मुझे पता था कि सुबह हमको ये लड्डू बनाना है इसलिए। और अगर आपका तुरंत मन हुआ तो आप इस तरह भी करके बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कितना बेहतरीन लड्डू बन के रेडी हो गया है। तो इसी तरह करके सभी लड्डू को हम बना के रेडी कर लेंगे। और आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा धूप भी आ रहा है मेरे किचन में, तो मैं इसे सुबह सुबह बनाई हूँ। और जो मेरा किचन का खिड़की है ना, तो जिस जगह पे मैं चूल्हे को रखी हूँ ना, सेम उसी जगह पे है। इसके लिए अगर कभी लाइट वगैरह भी नहीं रहता है ना दिन में, तो मैं आराम से रेसिपी को बना लेती हूँ। ज़्यादा लाइट वगैरह का झंझट नहीं रहता है। तो मैं ऐसी भी दिन का भी धूप में, रोशनी में मैं रेसिपी को बना लेती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मेरा पूरा लड्डू जो था बन के रेडी हो गया। तो आप इस दिवाली इस लड्डू का ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और ऐसे भी अभी त्यौहार वगैरह आ रहे हैं ना, तो कोई सा भी त्यौहार में आप इस लड्डू को बनाएं, ये बहुत tasty और बहुत अच्छा लड्डू बन के रेडी होता है। और अब देखिए इसको बनाने के लिए कोई झंझट नहीं है, ना तो हमें भूरे को बनाने का झंझट है, ना तो उसे हमें ख़रीदना है, ना चाशनी बनाना है, कुछ भी नहीं। और यहाँ पे देखिए मैं तोड़ के दिखाई हूँ कि ये कितना अच्छा लग रहा है, पूरा दानेदार बन के रेडी हुआ है। तो आप लोग को कैसा लगा मेरा ये रेसिपी ज़रूर से कमेंट कीजिएगा। और जो दोस्त हमेशा मुझे कमेंट करते हैं ना, उन लोग को मैं thank you बोलती हूँ, thank you, thank you, thank you. और आप लोग इसी तरह मुझे कमेंट किया करें।